Hello, what's up guys? My name is Vinod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to create local database collections and documents in MongoDB in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा on MongoDB tutorial in Hindi in 2020 के ऊपर। ऑलरेडी दो वीडियोस को अपलोड कर चुका हूं गाइस, अभी तक अगर आपने नहीं देखा तो आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर चेकआउट कीजिए क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हमने देखा इंट्रोडक्शन टू MongoDB, जहां पे हमने MongoDB के ऊपर कंप्लीट समझा what exactly MongoDB is, right. And then उसके बाद हमने इसको देखा कि हम इसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं अपने लोकल सिस्टम पे। एंड मैंने आपको इन्वायरमेंट वेरिएबल में पाथ भी सेट करके दिखाया कि अब हम इसको रन कैसे कर सकते हैं बहुत ईजिली। ऑलराइट गाइस, एंड जब गाइस हमने इतना कर ही लिया तो आज हम कंप्लीट प्रैक्टिकल देखने वाले हैं, जहां पे हम ये देखेंगे कि अब हम Database कैसे क्रिएट कर सकते हैं, उस Database के अंदर कलेक्शन कैसे क्रिएट करना है, एंड then उस कलेक्शन के अंदर अगर आपको डॉक्यूमेंट्स ऐड करना रहा, रिकॉर्ड्स ऐड करने रहे तो वो कैसे करना गाइस, वो सब आज हम सिर्फ इस एक वीडियो में देखने वाले। एंड बिलीव मी गाइस आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है। सो गाइस बिना किसी देरी के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले क्या करना है, आपको सीएमडी ओपन करना है। एल्स अगर आपके पास सीएमडी ओपन नहीं हो रहा है किसी रीजन से, then we have our PowerShell also, ठीक है। तो आप गाइस विंडोज का पावर सेल भी ओपन कर सकते हो, both are almost same, but CMD थोड़ा बेटर है, you know, मतलब थोड़ा इजी लगेगा आपको ये समझने में भी और करने में भी, ठीक है। सो देखिए गाइस क्या करना है, सबसे पहले हमें MongoDB को स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। मोंगो सेल को स्टार्ट करना पड़ेगा ताकि हम मोंगो के साथ खेल सके, उस पर अपना वर्क क्रिएट कर सके। तो वो कैसे होगा गाइस, सिंपली प्रीवियस वीडियो को अभी तक नहीं देखा तो जरूर देखिए। अब मुझे क्या करना है, simply I have to write Mongo, this is it guys. मुझे कुछ नहीं करना, मुझे सिर्फ मोंगो लिखना है एंड बूम गाइस, आप देख सकते हो मेरा मोंगो सेल स्टार्ट हो चुका है। अब मैं बहुत इजीली यहाँ पे वर्क कर सकता हूँ। इसको फिलहाल के लिए मैं क्लीन कर देता हूँ। एंड I know guys, अब आपके माइंड में क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा कि अगर मैं ये MongoDB देख रहा हूँ तो ये हमारे इस Node.js basically MERN stack में हम बोलते हैं React, Express, Node and then Mongo। तो अभी ये हम इसको कनेक्ट कब करेंगे और ये कनेक्ट कैसे होगा? तो गाइस अभी हम फिलहाल क्या करें, हम एकदम एब्सोल्यूट फंडामेंटल देखने वाले MongoDB का इनिशियली, you know, जहां पे हम सिर्फ और सिर्फ MongoDB पे फोकस करेंगे। जी हाँ गाइस, सिर्फ और सिर्फ हम MongoDB पे फोकस करेंगे। एंड वंस ये हमारा फंडामेंटल कंप्लीट हो जाता है, बेसिकली बेसिक्स हमारे क्लियर हो जाते हैं MongoDB के, एंड then guys हम इसको नोड एंड then express के साथ कनेक्ट करेंगे एंड आपको बहुत मजा आने वाला है। अभी फिलहाल आप इस पे फोकस कीजिए सिर्फ MongoDB पे। एंड एंड ये भी बताना चाहूंगा कि MongoDB सिर्फ आप नोड नहीं गाइस, आप किसी भी बाकी अदर लैंग्वेजेस के साथ भी आप यूज कर सकते हो एज अ Database, ठीक है। तो देखिए गाइस हमें बेसिक फंडामेंटल जानना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले गाइस हमारे इसमें Database ऑलरेडी प्रेजेंट है या नहीं, तो वो अगर देखना हो तो शो डेटाबेसेस, ठीक है, सिंपली डीबीएस डेटाबेसेस, आप इस तरीके से कह लीजिए मुझे Database को दिखाओ, show the databases, this is it. आप देख सकते हो guys by default admin, config and then local, मतलब ये मोस्टली 99% आपको ये दिखना ही दिखना है। अगर नहीं भी दिख रहा तो it doesn't matter guys, ठीक है। अगर आपका एटलीस्ट कुछ ना कुछ दिख रहा है तो मतलब वो परफेक्ट वर्क कर ही चुका है।
चलो ठीक है, इतना हमारा काम हो चुका है। So database now let's say guys मुझे अब एक और Database क्रिएट करना है अपने प्रोजेक्ट के लिए। एंड let's assume कि गाइस मैं अपना ही चैनल you know आप समझ लीजिए मैं अपना एक ऑफिशियल वेबसाइट क्रिएट कर रहा हूँ Thapa Technical, जिसमें मुझे Database चाहिए। और बेसिकली मैंने अभी तक जितने वीडियोस बनाए, आई मीन जितने भी प्लेलिस्ट क्रिएट किए, मुझे उसका एक Database क्रिएट करना है, ठीक है। तो मैं कैसे करूंगा, देखो गाइस मुझे अब अपना खुद का एक Database क्रिएट करना है, तो कैसे करूंगा, देखिए it's super easy, you have to use the command use, मतलब आपको यूज लिखना है एंड आपको Database का नाम लिखना है। मैं लिख देता हूं simply Thapa, Thapa Technical. Now guys जब आप ये क्वेरी लिखते हो that is use and then database का नाम, तो बेसिकली पता है ये दो चीज कर रहा होता है। अगर ये Thapa Technical ऑलरेडी प्रेजेंट नहीं है तो गाइस वो Database क्रिएट कर देगा। इन our case guys ये प्रेजेंट नहीं है तो हमें वो Database क्रिएट करके देने वाला है। एंड गाइस अगर ये Database ऑलरेडी प्रेजेंट होता तो गाइस अब हम इस पे काम कर सकते थे, मतलब सिंपली समझ रहे हो, मतलब अगर प्रेजेंट नहीं है तो क्रिएट कर देता एंड हम इस पे वर्क कर सकते थे। लेकिन अगर ये ऑलरेडी प्रेजेंट है तो सिंपली ये हमारा एज ए एक्टिव Database हो जाएगा एंड हम इस पे वर्क कर सकते हैं। ये दो चीजें कर रहा होता है, ठीक है। एंड बूम गाइस मैं अब करता हूँ enter and this is it. And ये देखो गाइस अब स्विच हो चुका है। ऑलरेडी हमारे पास तीन बाय डिफॉल्ट प्रेजेंट थे, तो हमने एक खुद से न्यू क्रिएट किया। एंड मैंने बताया अगर ये ऑलरेडी प्रेजेंट होता तो हमें डायरेक्टली आ जाता switch to database Thapa Technical. And अगर ये प्रेजेंट नहीं होता तो क्या होता, मैं आपको बता रहा हूँ। देखो आउटपुट तो सेम आ रहा है, लेकिन साथ ही साथ अब अगेन मैं चलता हूँ शो डेटाबेसेस एंड गाइस आप देख सकते हो कि वो Database हमें नहीं दिखाई दे रहा है, ठीक है। मैंने आपको कहा था कि अगर वो Database प्रेजेंट नहीं है तो वो हमारे लिए क्रिएट करेगा, लेकिन यहाँ पे तो उसने क्रिएट नहीं किया। तो गाइस अगर मैं आपको बिहाइंड the scene बताऊं तो ये Database ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है, that's why तो हमें ये आउटपुट आया ना switch to the database Thapa Technical. But इनका एक रूल है, इनका एक you know आप एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि अगर आप Database क्रिएट करते हो, राइट, उसके अंदर कम से कम एक ना एक कलेक्शन या कुछ ना कुछ रिकॉर्ड्स होना बहुत जरूरी है, तो ही वो शो करेगा, एल्स नहीं करेगा। तो अभी तक हमने इसमें कुछ ऐड किया ही नहीं है, अभी तक हमने इस Database पे Collections ऐड नहीं किए एंड उस Collections के अंदर अभी तक हमने कोई फील्ड्स या कोई रिकॉर्ड्स या कोई डेटा ऐड नहीं किया, ठीक है। तो हमें वो डेटा ऐड करना पड़ेगा। देखिए एंड गाइस मैं जो ये रिकॉर्ड्स बोल रहा हूँ it means मैं Document को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ठीक है। अब मैं अब डॉक्यूमेंट्स बोलूंगा उसको, लेकिन उस Document को क्रिएट करने से पहले भी तो मुझे एक Collections क्रिएट करने पड़ेंगे, समझ रहे हो। एंड अगर आपको नहीं आइडिया ये Collections Document क्या है, सो गाइस आप प्लीज मेरा फर्स्ट वीडियो देखिए, आपको सब कुछ पता चलेगा। लेकिन फिर भी गाइस एक क्विक मैं आपको बता देता हूँ, अगर हम एसक्यूएल my SQL में वर्क करते थे वहां पे हम टेबल्स बोलते थे, MongoDB में हम उसको बोलते हैं Collections. वहां पे हम you know tables के अंदर जो रोज होता था यहाँ पे हम उसको बोलते हैं डॉक्यूमेंट्स, एंड वहां पे जो कॉलम्स होता था यहाँ पे हम उसको बोलते हैं फील्ड्स। बस इतना ही डिफरेंस है, ठीक है। तो देखिए गाइस अब मैं क्या करता हूँ, मुझे इसके अंदर डॉक्यूमेंट्स ऐड करना है, लेकिन उस डॉक्यूमेंट्स को ऐड करने से पहले मुझे Collections क्रिएट करने पड़ेंगे। सो DB it means मेरा जो करंट Database है, आप देख सकते हो मेरा जो करंट Database है वो है ये, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो इसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ यूजिंग डीबी। तो ये मेरा current and then active database है डीबी डॉट, इसके अंदर मुझे अब एक Collections क्रिएट करना है। इन सिंपल वर्ड मुझे एक टेबल्स क्रिएट करना है, लेकिन ये MongoDB के कॉन्टेक्स्ट में हम कलेक्शन ही बोलते हैं उसको, ठीक है। तो मैं सिंपली नाम देने वाला हूँ थापा डेटा दे देता हूँ मैं सिंपली। मैंने क्या दिया गाइस, ये मेरा कलेक्शन का नाम है थापा डेटा डॉट। अब मुझे इसमें क्या करना है गाइस, एक Document ऐड करना है, सिर्फ एक Document, ठीक है। And it's super duper easy, I want to insert one document only. तो मैंने अभी इसमें क्या बोला गाइस, मुझे इंसर्ट करना है सिर्फ एक Document. तो देखिए ये इतना सिंपल था, insert only one document, insert one, and आपको इस तरीके से पैरेंथेसिस देनी है। इसके अंदर गाइस आपको इस तरीके से you know curly braces add करना है। अब गाइस इसके अंदर आपको सिर्फ वो रिकॉर्ड्स फिल करना है, वो डेटा ऐड करना है, कुछ नहीं, सिंपल, ठीक है। एंड अब हम इसके अंदर कौन सा डेटा ऐड करते हैं guys, BSON, that is nothing but the binary representation of your JSON. तो फिलहाल आप इसको जेसन भी माने लीजिए, लेकिन इन एक्चुअल में आप बीसॉन बोलना है, ठीक है। तो ये दिखता जेसन जैसा ही है एंड इसका आउटपुट भी आपको जेसन में ही मिलने वाला है, लेकिन फिर भी इंसर्ट जो हम कर रहे हैं वो बेसिकली आपका बीसॉन ही रहता है, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पे चलता हूँ, मुझे क्या करना है गाइस, देखिए तो सबसे पहले लेट्स सी कि मेरे प्लेलिस्ट के नाम्स कौन कौन से हैं। तो मैं सिंपली लिखता हूँ नेम इक्वल टू नहीं देना, सॉरी। एंड ये जो नेम होगा ना गाइस, आप इसको डबल कोट्स नहीं भी लिखोगे तो भी चलेगा, क्योंकि आउटपुट में बिहाइंड द सीन MongoDB उसको डबल कोट्स ऐड कर ही देगा, ठीक है। लेकिन वैल्यू पे आपको ऐड करना बहुत जरूरी है। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ नेम कॉलन में दे देता हूँ गाइस इसकी value simply let's go with React JS, क्योंकि हमने रिएक्ट जेएस देखा था, you know. सो मैं चलता हूँ इस तरीके से रिएक्ट जेएस, एक काम करता हूँ ज्वाइन कर देता हूँ, दिस इज इट. कॉमा देना है मुझे, अब यहाँ पे इसका टाइप देना, मतलब ये किस टाइप के अंदर आता है, आई मीन फ्रंट एंड है कि बैक एंड है कि क्या है ये। मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं इस तरीके से लिख देता हूँ, ये होगा हमारे फ्रंट एंड के अंदर। So front end, this is it, front end के अंदर आता है ये। अगेन एक कॉमा देना है मुझे, अब ये दिखाना है कि इसके अंदर टोटल वीडियोस कितने थे, ठीक है। एंड देन यहाँ पे सिंपली गाइस मेरे 80 प्लस वीडियोस है। तो ये जो 80 में जो लिखने जा रहा हूँ गाइस, इसको मैं अगर डबल कोट्स के अंदर नहीं भी लिखूंगा तो भी चलेगा, बिकॉज ये बीसॉन है एंड यहाँ पे अगर इंटीजर को डबल कोट्स ना भी दो तो भी चलता है, ठीक है। एंड एक और कॉमा दूंगा गाइस जहाँ पे होगा मेरा, एंड आई थिंक वो कहाँ चला गया, कम जूम करता हूँ, आई थिंक गाइस मैं थोड़ी देर के लिए कम जूम करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। मैं सिंपली यहाँ पे लिख देता हूँ इस तरीके से एक्टिव, एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ गाइस ट्रू। अब ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है गाइस, मैं यहाँ पे अब बुलियन वैल्यू भी पास कर सकता हूँ, इसलिए मैंने जानबूझ के ऐड किया। एंड गाइस अब आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको क्या कर देना है, एंटर हिट करना है एंड बूम गाइस अब आप देख सकते हो एक्नॉलेज ट्रू, इट मीन्स ये क्रिएट हो चुका है एंड इंसर्टेड आईडी। एंड यही चीज मैं आपको दिखाना चाहता था कि गाइस नाउ अगर आप you know अपना खुद का एक आईडी ऐड नहीं करते हो, then behind the scene guys automatically हमारे लिए एक ऑब्जेक्ट आईडी जनरेट हो जाता है, जिसके थ्रू हम गाइस इस पर्टिकुलर जो मेरा डॉक्यूमेंट्स है उसको मैं फाइंड कर सकता हूं, ठीक है, with the help of this ऑब्जेक्ट आईडी। आप इसको एज ए प्राइमरी की समझ लीजिए अगर आप MySQL में वर्क करते थे तो, ठीक है। तो गाइस इतना सिंपल था। अब देखिए, अब वापस मैं यहाँ पे चलता हूँ, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए। यहाँ पे अब मैं चलता हूँ show DBS and boom guys, अब आप देख सकते हो। एक सेकंड में एक काम करता हूँ, इसको पहले तो क्लीन कर देता हूँ, ठीक है। एंड वापस मैं चलता हूँ इस तरीके से show DBS and this is it guys. Now अब आपको हमारा ये जो Thapa Technical Database है वो दिख चुका है, क्योंकि मैंने आपको कंडीशन बता दिया था उसके अंदर एटलीस्ट कुछ ना कुछ रिकॉर्ड्स होना जरूरी तो ही वो दिखता। सो गाइस अब हम ये देखते हैं कि ये जो मैंने Database क्रिएट किया, क्या इसके अंदर कुछ Collections है या नहीं, टेबल्स थे या नहीं, ठीक है। लेकिन उससे पहले गाइस अगर आपको ये चेक करना रहा कि अभी करंटली एक्टिव Database कौन सा है तो क्या होगा, एंड बूम गाइस सिर्फ आपको डीबी लिखना, आपको पता चल गया मेरा करंट एक्टिव Database ये है। अब इस Database के अंदर अगर कितने Collections है तो कैसे देखो, आपको सिंपली लिख दिया है शो Collections, ठीक है, सिंपली शो Collections. आप देख सकते हो एरर आ गया तो एस ऐड कर दीजिए and this is it guys. मैंने यहाँ पे गलती से एस ऐड नहीं किया था, बट now मैंने एस ऐड किया तो मुझे बता रहा है कि ये जो Thapa Technical Database है उसके अंदर फिलहाल एक कलेक्शन है जिसका नाम है थापा डेटा। अब लेट्स से कि इस कलेक्शन के अंदर कितने डॉक्यूमेंट्स है तो वो मुझे अगर चेक करना रहा तो मैं क्या करूंगा guys, it's super duper easy. Database मेरा जो भी है that is Thapa Technical, उसके अंदर ये जो थापा डेटा है डॉट, इसके अंदर कितने मेरे डॉक्यूमेंट्स बेसिकली रिकॉर्ड्स अगर मुझे देखने हो, डेटा मुझे फाइंड करना, and this is it guys. अब आप देख सकते हो बहुत ईजिली ये मेरे डेटा है। आप देख सकते हो, कम जूम कर देता हूँ, ये देखिए I think अब आपको एकदम क्लियर दिख रहा होगा। ये मेरा अंडरस्कोर अंडरस्कोर आईडी, ये मेरा यूनिक आईडी, मेरा नेम, एंड देखो गाइस मैंने डबल कोट्स ऐड नहीं किया था बट बिहाइंड द सीन वो हो गया। नाउ ये प्योर जेसन फॉर्मेट में आपको दिख रहा है यहाँ पे। एंड then मेरा टाइप फ्रंट एंड है, वीडियोस टोटल 80 है, ये देखो 80 एंड then true में अभी भी डबल कोट्स नहीं, बिकॉज उनको भी मालूम है कि ये एक इंटीजर है एंड ये एक बुलियन वैल्यू है। So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड हाँ, एक और चीज मैं दिखाना चाहूंगा यहाँ पे, एक और आपका एक सिंपली मेथड है दैट इज प्रीटी। अगर आप प्रीटी लिख के एंटर हिट करते हो दिस इज इट गाइस. अब आप देखो कितनी ब्यूटीफुली आपको दिखाई दे रहा है, नाम ही प्रीटी, प्रीटी मतलब सुंदर तरीके से दिखाना। यहाँ पे एक लाइन में इतना प्रॉब्लम हो रहा था, आप देखो कितनी सुंदर तरीके से हमें दिखाई दे रहा है। <laughs> है कि नहीं, ऑसम, ठीक है। And guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही, क्योंकि हमने ऑलमोस्ट बहुत कुछ देख लिया। बेसिकली कर्ड ऑपरेशन का create and then you know read operation भी हमने देख ही चुका है। एंड हाँ, अगर आपको अब बाहर जाना हो तो सिंपली कंट्रोल से दो बार टप टप प्रेस कीजिए, देखो ये बाय बोल देता है। एल्स आप एक और बहुत सिंपल तरीका है दैट इज कि अगर आप एक सेकंड मुझे वापस ऑन करना पड़ेगा इसको, मोंगो ऑन करता हूँ, यहाँ पे सिंपली सी एल एस कर देता हूँ, मैं वापस शो Database लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखो मुझे अगर बाहर जाना होता तो मैं सिंपली इस तरीके से क्विट भी लिख सकता था and this is it guys. देखो मैं बहुत ईजिली बाहर आ गया, लेकिन ये अब मुझे क्विट मतलब चल भाई हट, ऐसा और गया ये। लेकिन कंट्रोल सी करते हो तो उस, उसको लगता है हाँ भाई अब तुम जाना चाहते हो, तो इसलिए वो भी हमें बाय बोल रहा था। MongoDB ने अभी यहाँ पे बाय लिखा था कि नहीं, अभी कुछ नहीं लिखा, but it's fine right. So guys आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड रियली होप आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा, क्योंकि हमने मतलब बहुत कुछ देख लिया यार। Database कैसे क्रिएट करना है, एक्टिव Database कौन सा है, कलेक्शन कैसे क्रिएट करना है, कितने Collections है उसके अंदर, रिकॉर्ड्स कैसे ऐड करने हैं, कैसे बाहर जाना है, फाइंड कैसे करना है, प्रीटी देख लिया, इंसर्ट देख लिया, मतलब बहुत, मतलब ये ऑसम था। सो गाइस बताना चाहूँगा अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी यूजफुल, थोड़ा सा भी पसंद आया होगा, प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को, सारे सोशल नेटवर्किंग साइट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका व्हाट्सएप ग्रुप, वहाँ पे जरूर शेयर कर दीजिएगा। एंड बताना चाहूँगा गाइस मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ एंड मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप उसको मिस कीजिए। सो गाइस अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys, thank you so much, take care.
一江水弯弯。